हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नया कंपैरिजन वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं मारुति ब्रेजा के सेकंड टॉप वेरिएंट ZXi को कंपेयर करूंगा मारुति ब्रेजा के top variant Maruti Brezza ZXi plus से। दोनों ही वेरिएंट में इंजन और ट्रांसमिशन सेम ही है, इसमें कोई भी बदलाव नहीं है। दोनों ही वेरिएंट में आपको मैनुअल के साथ साथ टॉर्क कन्वर्टर, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इंजन डिटेल्स के बारे में बात करें तो ब्रेजा में मिलता है 1.5 litre 4 cylinder BS6 compliant K15B K series petrol engine, जो 103 bhp का पावर और 138 Nm का टॉर्क पैदा करता है। इन दोनों में सिर्फ फीचर्स का ही डिफरेंस देखने को मिलता है। टोटल 15 फीचर्स का डिफरेंस देखने को मिलता है इन दोनों ही वेरिएंट्स में, और उसी के बारे में मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। Number 1, front fog lamps. Brezza ZXi में कोई भी फॉग लैम्प्स देखने को नहीं मिलता, लेकिन brezza ZXi में फॉग लैम्प्स देखने को मिल जाता है जो LED type में दिए गए हैं। Number 2, dual tone exterior. Brezza ZXi में सिर्फ सिंगल टोन एक्सटीरियर देखने को मिलता है, लेकिन brezza ZXi में डुअल टोन एक्सटीरियर देखने को मिल जाता है। Number 3, alloy wheels. Brezza ZXi में ब्लैक कलर में 16 इंचेस की एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाती है, लेकिन brezza ZXi में आपको 16 इंचेस की प्रिसिशन कट एलॉय व्हील्स देखने को मिलता है। Number 4, ORVM colour. Brezza ZXi में आपको सिर्फ बॉडी कलर के ORVMs देखने को मिलता है, लेकिन brezza ZXi में आपको बॉडी प्लस रूफ कलर में ORVMs देखने को मिल जाता है। Number 5, outside ORVM। Brezza ZXi में इलेक्ट्रिक फोल्ड टाइप के आउटसाइड ORVM देखने को मिलता है, लेकिन brezza ZXi में आपको ऑटोमेटिक फोल्ड टाइप के आउटसाइड ORVM देखने को मिलता है। Number 6, front centre armrest. Brezza ZXi में आपको फ्रंट में कोई भी सेंटर आर्मरेस्ट देखने को नहीं मिलता, सिर्फ रियर में देखने को मिलता है, लेकिन brezza ZXi में आपको front and rear centre armrest देखने को मिल जाता है। Number 7, day night IRVM। Brezza ZXi में सिर्फ मैनुअल टाइप के डे नाइट IRVM देखने को मिलता है, लेकिन brezza ZXi plus में ऑटोमेटिक टाइप के डे नाइट IRVM देखने को मिलता है। Number 8, reverse parking camera. Brezza ZXi में सिर्फ रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलता है, लेकिन brezza ZXi plus में रिवर्स पार्किंग सेंसर के साथ साथ रिवर्स पार्किंग कैमरा भी मिल जाता है। Number 9, tweeters. Brezza ZXi में सिर्फ स्पीकर्स मिलता है, टोटल 4 स्पीकर्स दिए गए हैं इसमें, लेकिन कोई भी ट्विटर्स नहीं है। लेकिन brezza ZXi में आपको टोटल 2 ट्विटर्स मिल जाते हैं विथ 4 स्पीकर्स।
Number 10, front wipers. Brezza ZXi में फ्रंट वाइपर्स आपको मैनुअल टाइप में मिलता है, लेकिन brezza ZXi plus में ऑटोमेटिक टाइप में फ्रंट वाइपर्स मिल जाता है, जो कि है rain sensing wipers. Number 11, front headlamps. Brezza ZXi में मैनुअल टाइप के फ्रंट हेडलैम्प्स देखने को मिल जाता है, लेकिन brezza ZXi plus में ऑटोमेटिक टाइप के फ्रंट हेडलैम्प्स देखने को मिल जाता है। Number 12, leather steering wheel. Brezza ZXi में आपको नॉर्मल स्टीयरिंग व्हील मिलता है, लेदराइट नहीं मिलता, लेकिन brezza ZXi plus में लेदराइट स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है। Number 13, upper glove box. Brezza ZXi में अपर ग्लव बॉक्स मिलता है, जो कि नॉर्मल टाइप में मिलता है, लेकिन brezza ZXi में आपको upper glove box, cooled glove box मिलता है। Number 14, colour options. Brezza ZXi में आपको सिर्फ 6 सिंगल टोन कलर ऑप्शंस मिलता है, लेकिन brezza ZXi plus में आपको 4 सिंगल टोन कलर ऑप्शन के साथ साथ 3 डुअल टोन कलर ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। सो गाइस, ये था टोटल 14 फीचर्स डिफरेंस इन दोनों ही वेरिएंट्स में, और लास्ट वाला है number 15, price difference. Brezza ZXi manual variant का एक शोरूम प्राइस है 9.20 लाख रुपए। Brezza ZXi plus manual variant का एक शोरूम प्राइस है 9,80,000 रुपए। इन दोनों में 60,000 रुपए का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। brezza ZXi automatic का एक शोरूम प्राइस है 10.60 लाख रुपए। Brezza ZXi plus automatic variant का प्राइस है 11.20 लाख रुपए। इन दोनों में वंस अगेन 60,000 रुपए का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। अब आखिर में बात करते हैं वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट कौन सी है। So guys, value for money variant दोनों ही है, ZXi और ZXi plus manual variant दोनों ही वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट्स है। लेकिन हाँ, ZXi और ZXi plus automatic variant value for money variant नहीं है, क्योंकि ये बहुत महंगे हैं, इसीलिए। तो अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना विथ ऑल नोटिफिकेशन। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे एक और आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज के इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।